Hello everyone, स्वागत है आपका दस Dumdaar Roj Bole Jane Wale Angrezi Vakya की सीरीज के पार्ट 47 में। सो गाइज, आज का हमारा फर्स्ट सेंटेंस है, ये तुम्हारे भले के लिए है। इसको English में बोलेंगे this is for your good. This is for your good. For your good means तुम्हारे भले के लिए, तुम्हारे अच्छे के लिए। ये तुम्हारे भले के लिए है। This is for your good. Second sentence is, अब सब तुम्हारे ऊपर है। इसको English में बोलेंगे now it's all up to you. Now it's all up to you. अब सब तुम्हारे ऊपर है, जैसा तुम चाहोगे, जैसा तुम करोगे वैसा ही होगा। Now it's all up to you. Third sentence is, हंस लो जितना हंसना है। Laugh as much as you want to. Laugh as much as you want to. Fourth sentence is, बार बार क्यों टोक रहे हो मुझे? Why are you interrupting me again and again? Why are you interrupting me again and again? Interrupt का मतलब होता है गाइस किसी को टोकना, और ये सेंटेंस प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में है, इसलिए हमने इंटरप्ट को आईएनजी लगाकर इंटरप्टिंग यूज किया है यहाँ पर। फिफ्थ सेंटेंस इज, हम अपने घर की मरम्मत करवा रहे हैं। इसको English में बोलेंगे we are getting our house repaired. We are getting our house repaired. Repaired means मरम्मत करवाना। हम अपने घर की मरम्मत करवा रहे हैं। We are getting our house repaired. Sixth sentence is, कितना खराब ज़माना आ गया है। इसको English में बोलेंगे what a bad time. What a bad time. Seventh sentence is, मुझे बस एक दिन का वक्त दो। इसको English में बोलेंगे just give me a day's time. Just give me a day's time. मुझे बस एक दिन का वक्त दो। Just give me a day's time. Eighth sentence is, अब तुम भी शांत हो जाओ। Now you too calm down. Now you too calm down. अब तुम भी शांत हो जाओ। Now you too calm down. Ninth sentence is, उसने सच में कमाल कर दिया। इसको English में बोलेंगे she really did wonder. She really did wonder. Wonder means कमाल। उसने सच में कमाल कर दिया। She really did wonder. Last sentence of the day is, वो एक जाना माना गायक है, मतलब प्रसिद्ध है, बहुत ज़्यादा सब उसे जानते हैं। इसको English में बोलेंगे he is a well known singer.
He is a well known singer. Well known means जाना माना। वो एक जाना माना गायक है। He is a well known singer. So guys that's all for today. I hope ये सारे सेंटेंसेस आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेंगे। इनमें से आपका फेवरेट सेंटेंस कौन सा था मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। चलिए अब हम मिलेंगे कल पार्ट 48 में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।